बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे Bomil ka bharta. अक्सर बोमिल का ठेचा बनाया जाता है, चटनी बनाई जाती है और बोमिल का रसे वाला सालन भी बनाया जाता है, लेकिन Bomil ka bharta शायद ही किसी ने बनाया होगा। बरसात के मौसम में बाजरी, जवारी, मकाई की रोटी के साथ गर्मा-गर्म Bomil ka bharta मिल जाए तो खाने में मज़ा ही आ जाए। तो चलिए गांव के स्टाइल में ये टेस्टी और मज़ेदार सा Bomil ka bharta किस तरह बनाती हूँ देख लेते हैं। Bomil ka bharta बनाने के लिए सबसे पहले हम हरी मिर्च का ठेचा तैयार करेंगे। तो गैस पे मैंने एक लोहे का तवा रख दी हूँ। तवा थोड़ा गर्म हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने देखिए हरी मिर्चियाँ ली हूँ बीस से बाईस, ये बहुत ज़्यादा तेज़ वाली नहीं है, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्चें ले लें। मिर्चियों को डाल देते हैं और साथ ही में देखिए हमने एक पूरी अक्खी लहसुन की कांडी ले ली है, तो ये भी बाईस से पच्चीस लहसुन की कलियाँ है, तो ये भी डाल देते हैं। दो से तीन बूंद इसमें तेल डाल देंगे ताकि मिर्चियाँ जल्दी से सेके जाए। इस तरह से ठेचा बनाकर हम भरता बनाते हैं ना, तो स्मोकी फ्लेवर आता है, ये मिर्चियाँ और लहसुन अच्छे से भुने जाता है। तो दबाते हुए अच्छे से गोल्डन स्पॉट आ जाए वहाँ तक हम इसे सेक लेते हैं। अगर आपने ज़्यादा तीखी वाली हरी मिर्च ली हो तो इस तरह से भूनने से भी मिर्ची का जो तीखापन होता है ना, वो थोड़ा कम हो जाता है। लहसुन इसमें भून चुका है तो लहसुन को निकाल लेते हैं हम। मिर्चियाँ भी अच्छी तरह से सीख चुकी है, इसे भी निकाल लेते हैं। अब इसे साइड में रखेंगे इसका ठेचा बनाने वाले इसके लिए। गैस की फ्लेम धीमी कर देते हैं और बोमिल को धो लेते हैं हम। तो यहाँ पर देखिए मैंने सौ ग्राम बोमिल ली हूँ सूखे वाले, इसे Bombay Duck भी कहते हैं और ये एक तरह की ड्राई मछली होती है। तो देखिए जो लोग खाते हैं उन्हें तो पता ही है कि बोमिल किस तरह से साफ़ किए जाते हैं, लेकिन जिन्हें नहीं पता है कि बोमिल को किस तरह से साफ़ किया जाता है, तो इससे पहले भी मैंने कई रेसिपी डाली हुई है बोमिल की, तो आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हो कि बोमिल को किस तरह से साफ़ करते। तो मैंने बोमिल के देखिए इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े कर ली हूँ, आप अपने हिसाब से छोटे बड़े टुकड़े कर सकते हो। तो ये सौ ग्राम बोमिल है, इसे मैं तीन बार पानी से अच्छे से धो लेती हूँ। आप चाहे तो इसे हल्के गर्म पानी में भी धो सकते हो। तो अच्छे से रगड़ते हुए मैं इसे दो से तीन बार धो लेती हूँ साफ़ पानी से। ये बोम्बिल खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, जो लोग नहीं बनाते हो तो एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करना।
तीन से चार बार मैंने बोमिल को अच्छी तरह से धो ली हूँ। अब इसे तवे पर थोड़ा सा हम भून लेंगे, तो उसी तवे पर हम भून लेते हैं क्योंकि तवा भी गर्म है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह से दो मिनट के लिए हम बोमिल को भून कर ले लेंगे ना तवे में, तो थोड़ी बहुत जो स्मेल आती है बोमिल में वो ख़त्म हो जाती है। हमने बोमिल को धोकर लिया है ना, तो तवे पर चिपके नहीं, इसके लिए थोड़ा सा तेल डालना पड़ता है। इसमें भी थोड़ा सा तेल डालेंगे, आधा चम्मच के करीब, ताकि बोमिल हमारे तवे पर चिपके नहीं। आगे तो भरता बनाते टाइम पर मैं इसे फ्राई करूँगी, क्रिस्पी करूँगी, लेकिन अभी थोड़ी बहुत स्मेल होती है ना, वो ख़त्म हो जाए, इसके लिए इसे मैं भून कर ले रही हूँ। यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए। देखिए बोमिल को मैंने सेक ली हूँ अच्छे से और थोड़े थोड़े क्रिस्पी भी हो गए बोमिल, तो इसे मैं निकाल लेती हूँ, गैस बंद कर देती हूँ। अब जो इसमें हल्की सी स्मेल आती है तो वो भी इस तरह से ख़त्म हो जाती है। तो अभी इसे भी साइड में रख देती हूँ मैं। देखिए ठेचे के लिए मिर्ची और लहसुन भी यहाँ पर हमारे भुन चुके हैं और बोमिल को भी हमने थोड़ा सा भून कर ले लिया है। तो अब हम भरता बना रहे हैं ना, इसके लिए मैं बैंगन लूँगी इसमें डालने के लिए। तो देखिए क्वांटिटी भी बढ़ जाती है, टेस्ट भी अच्छा आता है और भरता बना रहे हैं तो बैंगन तो ज़रूरी है। तो दो मीडियम साइज़ के बैंगन है मेरे पास, तो वो ले रही हूँ मैं। अब गैस पे मैंने एक जाली वाला बर्तन रख दी हूँ, इस पर हम बैंगन को सेक लेंगे। तो बैंगन को मैंने धोकर ले ली हूँ, थोड़ा थोड़ा कट लगा कर हम इसे सेक लेंगे। ये इस तरह से दो कट लगा लेंगे ताकि अंदर बैंगन ख़राब है कि नहीं पता चल जाए। ये देखिए एकदम साफ़ सुथरा है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं है। ऊपर से थोड़ा थोड़ा तेल लगा देंगे इस तरह से ताकि अच्छे से सीख पाए। जाली पर रख देते हैं। इस तरह से भरते की क्वांटिटी भी बढ़ जाती है जो हम BomilKaBharta बना रहे हैं ना, और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है बैंगन के लिए। इसे सेक लेते हैं हम ताकि बैंगन में भी अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आए और बैंगन हमारे अच्छे से सीख जाए। ये देखिए बैंगन भी अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे एक प्लेट में निकाल कर थोड़ा ठंडा होने देंगे, फिर इसका भरता बनाएंगे हम। तो देखिए यहाँ पर बोमिल भी ठंडे हो चुके हैं। अब इसे हम मिक्सर जार में डालकर दरदरा सा पीसेंगे। तो पानी डाले बिना ही दरदरा सा इसे कूट कर लेना है, मतलब मिक्सर में चलाएंगे तो दरदरा सा बनाना है। तो बोमिल को बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, जिस तरह से मूंगफली के दाने होते हैं ना, तो उस तरह से थोड़े जाड़े मोटे ही रखना है दरदरे से। तो इसे मैं पीस लेती हूँ। ये देखिए बोमिल को मैंने इस तरह से दरदरा पीस ली हूँ।
इसमें बोमिल के कोई टुकड़े भी रह जाए ना बड़े तो भी कोई बात नहीं, इससे टेक्सचर बहुत अच्छा दिख कर आता है। और हम लोग BomilKaBharta बना रहे हैं ना, इसीलिए मैंने इस तरह से दरदरा पीस कर ली हूँ। तो अभी इसे साइड में रख देते हैं हम और ठेचा तैयार कर लेते हैं। ठेचा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने खलबत्ता ली हूँ। ठेचे को हम कूट कर लेते हैं ना तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन आप फिर भी चाहे तो मिक्सर में दरदरा इसे कूट कर ले सकते हो। तो सबसे पहले लहसुन की कलियाँ डाल देंगे, मिर्चियों को भी डाल देते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे, तो नमक भरते में भी आगे हम डालने वाले तो देख कर ही डालें। और एक मुट्ठी बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, डंडियों के साथ ले ली हूँ मैंने। अब इसे कूट लेते हैं हम। तो इस ठेचे को आप मूंगफली का तेल या फिर कोई भी तेल डाल के ऐसे ही खाओगे ना, गेहूं की रोटी के साथ, जवारी बाजरी या मकई की रोटी के साथ, तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में, बहुत ही मज़े का लगता है बरसात के सीज़न में भी ये। तो गांव में इस तरह से ठेचे को ज्वार बाजरी की रोटी के साथ खाया जाता है। तो देखिए दरदरा सा ठेचा हमारा तैयार है। तो जितना भरते में हमें ज़रूरत पड़ेगी उस हिसाब से डालेंगे और बाकी का बचा हुआ आप देखिए मूंगफली का तेल या कोई भी तेल डालकर इसे ऐसा ही खाओगे ना रोटी के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगता है ठेचा। तो चलिए अभी इसे साइड में रख देते हैं। ठेचा भी हमारा तैयार है और बैंगन भी हमारे ठंडे हो गए हैं। तो ऊपर का इसका छिलका निकाल लेंगे हम। मैंने यहाँ पर दो छोटे साइज़ के यानी मीडियम साइज़ के ही बैंगन ली थी। आप चाहे तो बैंगन की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हो, बड़े साइज़ का जो बैंगन आता है वो भी ले सकते हो। इसकी डंडी निकाल लेंगे। इसे चम्मच की मदद से इस तरह से हम इसके टुकड़े कर लेंगे। अच्छे से गल जाता है तो देखिए अच्छे से आराम से इसके टुकड़े हो जाते हैं बारीक बारीक। बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है, दरदरा सा थोड़ा सा रखना है। देखिए बोमिल को भी सेक कर हमने पीस लिया है। यहाँ पर ठेचा भी तैयार है। बैंगन को भी भून कर हमने इस तरह से तोड़ लिया है, बारीक कर लिया है। तो BomilKaBharta बनाने के लिए तीनों चीज़ें रेडी है। तो चलिए गैस की तरफ इसका भरता बना लेते हैं। बारिश के सीज़न में ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो चलिए गांव के स्टाइल में ये भरता किस तरह से बनाते हैं तो देख लेते हैं। अब गैस पे एक कढ़ाई रखी हूँ मैंने, उसमें तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट कर ली हूँ। इसे हल्का सा नरम होने तक फ्राई कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
प्याज को हमें हल्का सा सुनहरी कलर आए वहाँ तक फ्राई कर लेना है। ये देखिए प्याज में हल्का सा सुनहरी कलर आ गया है। गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे और जो बोमिल को हमने मिक्सर में पीस कर रखा है ये डाल देते हैं। तो इसे भी थोड़ा सा प्याज के साथ फ्राई कर लेते हैं तो थोड़े से क्रिस्पी हो जाते हैं। एक से दो मिनट तक हम यहाँ पर फ्राई कर लेंगे बोमिल को भी प्याज के साथ। ये देखिए दो से तीन मिनट तक बोमिल को मैंने प्याज के साथ अच्छी तरह से फ्राई कर ली हूँ और बोमिल का कलर भी अच्छा खासा गोल्डन हो गया है, इसमें से बबल्स आ रहे हैं। इसका मतलब कि बोमिल अच्छे से फ्राई हो गए और बहुत ही अच्छे क्रिस्पी भी हो गए। अब इसमें बाकी की सभी चीज़ें डाल देते हैं हम। तो सबसे पहले डालेंगे हम ठेचा जो हमने पीस कर रखा है। तो अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। यहाँ पर मैंने जो मिर्ची ली थी वो बहुत ज़्यादा तीखी नहीं थी, तो मैं यहाँ पर आधी मिर्ची का ठेचा डालूंगी और आधा बचा लूँगी। तो देखिए आधा मैंने बचा ली हूँ और आधा डाल दी हूँ। उसी के साथ डालेंगे हम इसमें टमाटर। तो एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक टुकड़े में काट कर ली हूँ। अभी हमारे इधर टमाटर बहुत महंगे हैं, इसके लिए मैंने एक ही टमाटर ली हूँ, वरना मैं दो से तीन टमाटर लेती हूँ। तो आपके यहाँ टमाटर सस्ते हो जब आप टमाटर इसमें ज़्यादा डाल सकते हो। मिक्स कर लेते हैं इसे और हल्दी भी डाल देते हैं साथ ही में हम। यहाँ पर छोटा आधा चम्मच हल्दी पाउडर ली हूँ मैंने। मिक्स कर लेते हैं इसे। और जो बैंगन को हमने भून कर रखा है तो ये भी डाल देते ताकि बैंगन भी अच्छी तरह से इसमें पक जाए और सभी चीज़ों का टेस्ट एक दूसरे में अच्छा सा आ जाए। एक दो मिनट तक हम इसे और भून लेते हैं। टमाटर थोड़े नरम हो जाए वहाँ तक हम इसे भूनेंगे। तो ये हम भरता बना रहे हैं तो भरते में पानी नहीं डाला जाता है, सूखा सूखा ही होता है ये। तो इस तरह से इसे बनाया जाता है। अगर आपको लगे कि इसमें तेल कम है तो थोड़ा सा तेल आप ज़्यादा भी डाल सकते हो, क्योंकि भरते में थोड़ा तेल होता है ना तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पर टमाटर पक रहे हैं अभी हमारे। उसी के साथ मैं लाल मिर्च का पाउडर भी डाल देती हूँ, क्योंकि हरी मिर्ची जो थी हमारी वो बहुत ज़्यादा तीखी वाली नहीं थी, तो एक चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर ली हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही इसमें मिर्ची को डालना और नमक भी डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से। तो हमने मिर्ची का ठेचा बनाया था, उसमें नमक डाला था, तो नमक देखकर ही डालना है। तो टेस्ट के हिसाब से यहाँ पर नमक डाल देती हूँ। गैस की फ्लेम मैंने धीमी कर दी हूँ।
थोड़ा सा तेल मुझे कम लग रहा है तो यहाँ पर एक से दो चम्मच मैं तेल डाल देती हूँ। आपके पास हरी प्याज हो तो वो भी आप इसमें बारीक काट कर डाल सकते हो। देखिए सीज़न के हिसाब से आप जैसे बना रहे हो तो इसमें हरे धनिए ज़्यादा हो तो हरे धनिए भी डाल सकते हो, टमाटर फ्रेश मिल रहे हो। वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह ये BomilKaBharta हमने बनाया है, वो काफ़ी ज़बरदस्त और टेस्टी बनकर तैयार होता है। ये देखिए टमाटर भी इसमें अच्छी तरह से नरम हो गए हैं, घुल मिल गए हैं। अब इसे हम थोड़ा सा और दो मिनट के लिए भून लेंगे तेल ऊपर आने तक। तो भुरते की जितनी अच्छी भुनाई करते हैं ना उतना ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। ये देख सकते हो आप, जो लोग बोमिल मछली वगैरह खाने के शौकीन हैं वो तो इसे देखते ही बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि ये इतना टेस्टी बना है। अभी से इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। दो मिनट के लिए इसे हम और पका लेते हैं, थोड़ा सा तेल ऊपर आ जाए वहाँ तक। ये देखिए भरते में से तेल ऊपर आना शुरू हो गया है और ये BomilKaBharta हमारा बिल्कुल बनके रेडी हो चुका है। इसका टेक्सचर देख सकते हो आप, माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त दिख रहा है। अब हम गैस बंद कर देंगे और ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। तो ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देती हूँ मैं थोड़ा सा। माशाल्लाह देखिए देखने में ही कितना बेहतरीन दिख रहा है। हरे धनिए को मिक्स कर लेते हैं और इसे गर्मा गर्म डिश आउट कर लेते हैं। मेरे चैनल पर इसी तरह से बोमिल की कई अलग-अलग तरह की रेसिपी डाली हुई है, अगर आप लोग देखना चाहते हो तो मेरे चैनल में जाकर देख सकते हो। बहुत ही मज़ेदार बोमिल की रेसिपी बनती है। ये देखिए सिर्फ सौ ग्राम बोमिल से हमने कितना सारा BomilKaBharta बनाकर तैयार किया है। आप इसे बारिश के मौसम में बनाइए, मकई बाजरे की रोटी के साथ खाने में बहुत ही मज़े का लगता है। आज के बोमिल के भरते की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।